लोगडाउन में नेहा ककर को आई अदित्य की याद याद में लिख दिया अदित्य के लिए एक प्यारा सा पोस्ट क्या लोगडाउन के बाद दोनों का होगा फिर मिलन क्या वाकई दोनों की होगी शादी या कुछ और ही है बात आई ये जानते हैं इंडिन एडल 11 की जज नेहा ककड अपने लोग और मस्ती भरे अंदास के लिए हमेशा चर्चों में रहती हैं। नेहा इससे पहले अपने अफेर को लिकर चर्चों में थी। नेहा और अधित्य नरायन के अफेर की खबरों ने भी खुब सुर्गिया बटोरी थी। आपको याद दिला दे कि नेहा ककड और अधित्य नरायन ने इंडिन एडल 11 के सेट पर शवादी की घोशना की थी। जिसके बाद अधित्य के पिता उधित नरायन भी शो में पहुचे थे। दोनों ने 14 फरवरी 2020 को शवादी करने की घोशना की थी। जिसका सीधा फाइदा शो और चानल की TRP को हुआ था। वेल अप निहा ककड ने एक और तस्वीर शेयर की है जिसकी इस समय काफी चर्चा हो रही है। निहा ने अधित्य के साथ ये तस्वीर शेयर की है। इसमें दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीर से जादा नेहा ककड का कैप्शन चर्चा में है। नेहा ने इस स्पेशल तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा। लोगडाउन खतम होने के बाद मैं। वेल आपको बता दे कि इस पोस्ट पर अधित्य ने कमेंट की और कहा हम कितने लखी हैं जो हमने लाइफ के इतने खुबसूरत मुमेंट्स को साथ जिया। टीम बन कर I hope you are safe and healthy अपना ध्यान रखना जल्द हिम मिलते हैं नेहूं। वेल आप इस पोस्ट के बाद से फैंस ने अधित्य नेहा के दुबारा साथ आने की कयास लगाना शुरू कर दिये हैं। आपकी क्या राय हैं नेहा के इस पोस्ट पर अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए चली मसाला।